सुपर हीरो आज मैं तुझे दिखाता हूँ मेरे अंदर कितनी ज़्यादा पावर है।
अगर तुझे इतना ही भरोसा है अपनी पावर पे तो आजा, जो भी हम में से ज़िंदा बचेगा वही rope hero vice town में रहेगा।
अबे ओ सुपर हीरो और म्यूटेंट अभी रात में क्यों लड़ाई कर रहा है? जाओ घर जाओ, जाके सो जाओ, कल को तुम्हारा कंपटीशन कराते हैं, फिर पता चलेगा किसमें कितनी पावर है। यो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल? मैं गया हूँ एक न्यू वीडियो के साथ और आप सब लोगों को एक प्यारा सा गुड मॉर्निंग। तो गाइस अभी सुबह हो चुकी है rope hero vice town में और यार आज हमारे rope hero vice town में होने वाली है मोटेंट और सुपर हीरो की रेस, क्योंकि गाइस आप लोगों को पता है वो दोनों रात में लड़ाई कर रहे थे और यार उन लोगों को मैंने बहुत मुश्किल से समझाया कि जाओ अभी घर जाके सो जाओ, तब उन लोगों ने मेरी बात मानी, क्योंकि गाइज मैंने उनको बोला था कि कल सुबह तुम्हारा कंपटीशन कराएंगे। और गाइज यार आज उन लोगों का कंपटीशन होने वाला है, बट ये rope hero क्यों गिर रहा है? लगता है ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता जा रहा है। तो चलो यार इसको थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कराते हैं, क्योंकि गाइज अभी सुबह सुबह है तो इसको थोड़ी बहुत रनिंग कराते हैं। और आप लोग भी मेरे को कमेंट बॉक्स में बताओ कि कौन कौन सुबह सुबह जॉगिंग करता है या फिर एक्सरसाइज या जो भी आप लोग करते हो, तो मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना, क्योंकि गाइज आप लोग एक्सरसाइज वगैरह करोगे ना सुबह सुबह तो आप लोग एकदम तंदुरुस्त रहोगे और आप लोग ना पूरे दिन भाई मतलब सुस्ती वगैरह भी नहीं आएगी और उससे आप लोग बढ़िया से पढ़ाई भी कर सकते हो, काम भी कर सकते हो और गेम भी खेल सकते हो। तो गाइज मैं तो इसीलिए भाई सुबह सुबह एक्सरसाइज जाता हूँ rope hero के साथ में। तो चलो गाइज अभी rope hero की पूरी एक्सरसाइज हो चुकी है और ये क्या गाइज rope hero ने एक्सरसाइज की है बट उसके बदले में हमें पैसे भी मिले हैं, तो ये तो अच्छी बात है ना गाइज, हमें एक्सरसाइज करने के भी पैसे मिलते हैं। तो चलो इन सब चीज़ों को अभी इग्नोर करो, हमें जाना है टिप्सन के पास, क्योंकि हमें परमिशन लेनी पड़ेगी, क्योंकि भाई टिप्सन ही हमें परमिशन दिला सकता है rope hero vice town के अंदर, क्योंकि यार रेसिंग करने के लिए ना गाइज हमें परमिशन लेनी पड़ती है। अगर हम लोग परमिशन नहीं लेंगे तो पुलिस वाले हमारे ऊपर ना भाई चालान लगा देंगे। तो बस यार इसीलिए मैं सोच रहा हूँ पहले परमिशन ले लेते हैं और फिर मोटेंट की और सुपर हीरो की दोनों की इन लोगों की हम लोग रेस कराएंगे, जो भी जीतेगा उसको ही हम लोग अपने rope hero vice town में रखेंगे। बट ये क्या टिप्सन तो हमें यहीं पे मिल गया, चलो अच्छा हुआ गाइज। तो चलो यार इससे बात करते हैं। हाँ भाई टिप्सन, क्या हाल चाल है?
देख भाई छोटे, हाल चाल तो बढ़िया है, लेकिन यार मैं तुझसे भी बात नहीं कर सकता क्योंकि यार मैं जॉगिंग पे निकला हुआ हूँ और मेरे पास सिर्फ पाँच ही मिनट बचे हैं, तो मुझे जॉगिंग करनी है। तू मेरे घर पे आके मिल, सारी बात करते हैं वहीं बैठ के।
ये क्या गाइज यार टिप्सन तो हमसे बात करना भी पसंद नहीं कर रहा है, बट यार उसकी भी बात सही है, क्योंकि अभी वो जॉगिंग के लिए निकला हुआ है और हम लोग सुबह ही सुबह उससे बात करेंगे तो उसका सारा जॉगिंग का जो टाइम है ना गाइज वो पूरा ख़राब हो जाएगा। तो यार चलो अच्छा हुआ टिप्सन ने हमें बता दिया। अभी टिप्सन अपने घर जाएगा यहाँ से जॉगिंग करता हुआ, बट हम लोग भी इतने क्या करें यार, एक काम करते हैं गाइस, टिप्सन तो यहाँ से पैदल पैदल बहुत तेज़ भाग के जाएगा क्योंकि वो जॉगिंग कर रहा है, तो हमें एक काम करना पड़ेगा, हम लोग ना शॉप में जाके अपनी बाइक बाय करते हैं और बाइक से चलते हैं अपने टिप्सन के घर पे। वैसे यार मेरी समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी बाइक बाय करूँ। हाँ यार हायाबुसा को बाय कर लेता हूँ, हायाबुसा निंजा, मतलब यार भाई कुछ भी नाम ले लो, ये बाइक जो है ना भाई बहुत ही सुपर फास्ट है। तो चलो गाइज इसी से चलते हैं और रास्ते में टिप्सन को भी अपनी बाइक पे बिठा लेंगे। वैसे तो मुझे नहीं लगता टिप्सन यहाँ पे हमें मिलेगा, क्योंकि टिप्सन जो है ना गाइस बहुत ही तगड़ा भागता है और भागने की वजह से अब उसके पाँव में जो दर्द रहता था वो भी बिल्कुल ठीक हो चुका है। तो गाइस अब ना वो बिल्कुल फास्ट फास्ट चलने लगा है। देख लेता हूँ फिर भी, देखो यहाँ पे तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा, इसका मतलब है गाइस वो भाग भाग के अपने घर पर पहुँच गया है। तो चलो गाइस हम लोग भी चलते हैं। ओ भाई साहब ये क्या हो गया गाइस, जल्दी जल्दी के चक्कर में मैंने उस बंदी को उड़ा दिया। चलो कोई बात नहीं गाइस, वो मरी नहीं है, सिर्फ बेहोश हुई है, तो उसको जैसे ही होश आएगा वो अपने घर पे चली जाएगी। बट अभी हम लोग जा रहे हैं टिप्सन के पास, क्योंकि गाइस टिप्सन नहीं बोला था कि भाई मेरे घर पे आके मिलना, वहीं पे बैठ के बात करेंगे। बट वहाँ पे बैठने की जगह तो है नहीं, वो हमें खड़े खड़े ही बात करनी पड़ेगी उससे। वैसे भी गाइस यार हमें ज़्यादा बात तो करनी नहीं है, सिर्फ इतना ही तो बोलना है टिप्सन को कि भाई पुलिस वालों से हमें परमिशन दिला दे, हम rope hero vice town के अंदर रेस करना चाहते हैं। तो देखो गाइज ये खड़ा अपना टिप्सन।
हाँ भाई आज छोटे क्या हाल चाल है तेरे, ठीक है तू?
हाँ यार टिप्सन भाई मैं तो एकदम मस्त हूँ यार, तुम बताओ तुम्हारे क्या हाल चाल है और कब से शुरू कर दिया यार जॉगिंग वगैरह? मैंने तो कभी पहले देखा नहीं तुम्हें जॉगिंग करते हुए।
अरे यार छोटे बस क्या बताऊं, मैं डॉक्टर को दिखाने गया था, मेरे पैरों में दर्द रहता था तो उसने बताया है और मुझे काफ़ी आराम भी मिलता है जॉगिंग करने से।
हाँ हाँ टिप्सन भाई मैं देख रहा था तुम्हें काफ़ी स्पीड से चल रहे थे। वैसे मेरी भी टांगें थोड़ी दर्द करने लगी, अब से मैं भी तुम्हारे साथ जॉगिंग पे जाया करूँगा। फिलहाल तो टिप्सन भाई यार मेरे को ये बताओ कि rope hero vice town के अंदर ना हमें रेस करवानी है सुपर हीरो की और मोटेंट की, क्योंकि वो दोनों ना रात में लड़ाई करते रहते हैं यार। वो बोलता है कि मैं सबसे ज़्यादा सुपर पावरफुल हूँ और मोटेंट बोलता है कि मैं सबसे ज़्यादा पावरफुल हूँ। तो हम लोग सोच रहे हैं यार उनकी रेस करा देते हैं, पता चल जाएगा कौन ज़्यादा पावरफुल है।
लेकिन यार rope hero एक बात तो बता, रेसिंग से सुपर पावर का क्या मतलब है? रेसिंग में तो कोई भी जीत सकता है, उससे सुपर पावर का कैसे पता चलेगा?
अरे यार टिप्सन भाई सिंपल सी बात है यार, जो भी स्लो स्लो चलाएगा इसका मतलब वो डरपोक है, उसके अंदर हिम्मत नहीं है फुल स्पीड से बाइक भगाने की, क्योंकि वो गिरने से डरता है, तो इसका मतलब है कि उसके अंदर ज़्यादा पावर्स नहीं है।
हाँ यार rope hero ये बात तूने बिल्कुल सही कही है। चल मैं देख लेता हूँ यार, कमिश्नर साहब का मेरे फ़ोन में वैसे नंबर था, मैं देख लेता हूँ कहाँ गया यार, नंबर भी तो नहीं मिलते, इतने सारे नंबर हो गए ना। rope hero vice town के सभी लोगों के नंबर मेरे पास है। चल मिल गया, दिखे नंबर, हाँ यो ही है। चल रुक जा छोटे, मैं बात करके देखता हूँ। हेलो इंस्पेक्टर साहब, क्या हाल चाल है आपके? अरे यार छोटी सी रेस करवानी थी, उसके लिए परमिशन चाहिए। अच्छा ठीक है ठीक है, चलो thank you so much.
Okay तो it's all right. तो गाइज यार अभी आप लोगों ने सुन ही लिया होगा कि भाई टिप्सन की जो है ना बात हो चुकी है कमिश्नर साहब से, और वहाँ से हम लोग को परमिशन भी मिल चुकी है। अब हम लोग rope hero vice town के अंदर जो है अपनी आसानी से किसी की भी रेस करा सकते हैं। तो हम लोग रेस करवाएंगे ब्रिज के पास से। तो चलो गाइज यार वहाँ चलते हैं, बट वहाँ जाने से पहले ना मैं अपने सुपर हीरो और मोटेंट को ना फ़ोन कर देता हूँ, उन लोगों को फटाफट से यहाँ पे बुलाता हूँ और फिर उन लोगों की रेस करवाता हूँ। तो जल्दी से गाइज मैं टाइम ना खराब करते हुए सबसे पहले सुपर हीरो को फ़ोन लगाता हूँ। हेलो, हाँ भाई सुपर हीरो क्या हाल चाल है भाई? जल्दी से मोटेंट को और तू भी अपनी अपनी बाइक लेके ना ब्रिज के पास आ जाओ।
हाँ दूसरी साइड जो ब्रिज है ना, जहाँ पे छोटा मिलिट्री बेस है, उधर आ जाओ, तुम्हारी रेस करवानी है।
अरे वाह rope hero जी, तुमने तो बहुत ही अच्छा किया। अब देखना मैं रेस में जीत जाऊंगा और उस मोटेंट घमंडी को बताऊंगा कि मैं सबसे ज्यादा पावरफुल हूँ।
हाँ हाँ अभी मेरे पास इतना टाइम नहीं है जो मैं तेरी बकवास सुन सकूं। जल्दी से उस मोटेंट को भी अपने साथ लेके आ और यहाँ पे आके रेस लगाओ, कौन जीतेगा वो सब पता चली जाएगा।
ठीक है rope hero जी, तुम इतना गुस्सा क्यों हो जाते हो? मैं तो बस पाँच मिनट में पहुँच रहा हूँ मोटेंट को लेके।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है। तो चलो गाइज यार अभी यहाँ पे आने वाले हैं मोटेंट और सुपर हीरो, बट मैं सोच रहा हूँ कि कोई ऐसा एंगल मिल जाए जहाँ से ना मैं उनकी पूरी की पूरी रेस देख सकूँ। गाइज यार मेरे सामने जो ऊपर हवा में कंटेनर है ना, वो वहाँ जाके देखता हूँ कैसा व्यू है, क्योंकि गाइज मुझे ना बिल्कुल भी चीटिंग पसंद नहीं है। तो क्या पता यार ये लोग चीटिंग करे, बट यहाँ से पूरा मैप दिख रहा है। देखो वहाँ से इनकी रेस स्टार्ट होगी और इधर मिलिट्री बेस तक उनको आना है।
Three, two, one, go!
अबे सुपर हीरो नूबड़े, तू कहाँ से आ गया मेरे साथ? छी छी, कैसे दिन आ गए, तुम जैसों से मुझे रेस लगानी पड़ रही है।
अरे मोटेंट इतना घमंड अच्छा नहीं है, वो तो अभी पता चल ही जाएगा कौन जीतेगा जी।
और यार गाइज यहाँ पे दोनों खिलाड़ी काफ़ी अच्छे खेल रहे हैं, लेकिन गाइज मैं देख रहा हूँ कि मोटेंट बहुत ज़्यादा ओवर स्पीड में भगा रहा है अपनी बाइक को और सुपर हीरो जो है वो डर डर के चला रहा है। और ये क्या गाइज आज का विनर मेरे को लगता है मोटेंट बनने वाला है। और ये लो गाइज मिलिट्री बेस की जो दीवार है वो टच कर दी है सबसे पहले मोटेंट ने, और लो अब आके पहुंचा है सुपर हीरो। तो आज का विनर तो मेरे हिसाब से मोटेंट है। इसका मतलब है गाइज सुपर हीरो को जो है अपने इस rope hero vice town से निकालना पड़ेगा, क्योंकि गाइज यार आज का जो विनर है वो है मोटेंट, और हमारी बात हुई थी कि जो भी हारेगा वो इस वाइस टाउन को छोड़ के जाएगा। लेकिन यार गाइज इस सब चीज़ों का फैसला करेगा अपना टिप्सन। तो गाइज हमें जाना पड़ेगा टिप्सन के पास, बट पहले अपनी बाइक देख लेता हूँ मेरी बाइक कहाँ पे है। और ये क्या गाइज मेरी बाइक यहाँ पे गिरी हुई है। भाई किसने गिराई है? लगता है गाइज मोटेंट या सुपर हीरो ने ही गिराई होगी, क्योंकि वो लोग ही यहाँ पे रेस कर रहे थे। और यार इधर की साइड में वैसे सुपर हीरो चल रहा था, बट यार मैं कह नहीं सकता क्योंकि मैंने अपनी आंखों से नहीं देखा है उन लोगों को अपनी बाइक गिराते हुए। बट मेरी बाइक जो है वो अभी बिल्कुल ठीक है। तो मैं क्या सोच रहा हूँ गाइस अभी हमें टिप्सन के पास जाना है, तो हम लोग ट्रेन से चलते हैं क्योंकि बाइक से जाने में काफ़ी टाइम लग जाएगा और स्टेशन अपने पास में ही है। तो यहाँ से सीधा हम लोग टेलीपोर्ट हो जाएंगे टिप्सन के घर की तरफ। बट उससे पहले मैं आप लोगों के शाउट आउट देना चाहता हूं, तो ये रहे आज के आप लोगों के शाउट आउट: हर्षित, फैजान, ऐफा इमाम, याकूब खान एंड सक्षम, अब्दुल्ला, अबू जैद, आरव, रोमित कुमार और तनिष। और गाइस जिसके शाउट आउट बाकी रह गए तो नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे, बट उसके लिए आप लोगों को एक काम करना पड़ता है, हमारी 10 वीडियो देखनी है और 10 की 10 वीडियो पे आप लोगों को जाके ना अपना नाम लिख के कमेंट करना है। तो फिलहाल देखो गाइज अभी हम लोग जा रहे हैं भाई अपने टिप्सन की तरफ, तो हम लोगों को कौन सा स्टेशन पे जाना है, इस वाले पे। तो चलो गाइज देखो हम लोगों ने कितना अच्छा शॉर्टकट लगाया है। हम लोग अगर यहाँ पर बाइक से आते तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता, इसीलिए मैंने सोचा भाई हम लोग ट्रेन से चलते हैं। तो गाइस देखो ट्रेन ने हमें कितनी जल्दी यहाँ पर टेलीपोर्ट कर दिया है। तो चलो यार अभी ओ शिट ये क्या हो गया, मेरे को लगा गाइस अभी roep hero फिर से गिर के चोट वोट लग जाएगी इसको, बट ऐसा नहीं हुआ। तो चलो यार अभी हम लोग आ चुके हैं अपने टिप्सन की तरफ, बट ये मैं किधर आ गया यार, ये तो मैं अपने घर की तरफ को आ रहा था। तो सामने है टिप्सन का घर। चलो गाइस सीधा रोप लगाते हैं और चलते हैं भाई टिप्सन के पास और उसको बताते हैं कि आज का विनर जो है मोटेंट है, तो क्या करना है। वैसे गाइज मुझे नहीं लगता कि टिप्सन इन दोनों में से किसी को बाहर निकालेगा। roep hero vice town के अंदर दोनों अच्छे लगते हैं वैसे। हाँ भाई टिप्सन क्या हाल चाल है?
roep hero हाल चाल छोड़, ये बता आज कौन विनर आया है, सुपर हीरो या फिर मोटेंट?
टिप्सन भाई वैसे तो मोटेंट जीता है, लेकिन आप बताओ किसको roep hero vice town में रखना है और किसको भगाना है?
देख भाई छोटे, इसमें मैं कुछ नहीं कह सकता। एक काम कर, हमारे प्यारे सब्सक्राइबर से ही बात करके देख वो किसको roep hero vice town में रखना चाहते हैं और किसको भगाना चाहते हैं।
लेकिन यार टिप्सन भाई बात तो ये हुई थी ना, जो विनर आएगा वो roep hero vice town के अंदर रहेगा और जो विनर नहीं होएगा उसको बाहर भगा देंगे।
हाँ छोटे मुझे मालूम है, लेकिन अपने प्यारे सब्सक्राइबर से ही बात करके देखना एक बार।
ठीक है टिप्सन भाई। हाँ तो गाइज आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओ अपने roep hero vice town के अंदर कौन सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, मोटेंट या फिर सुपर हीरो, और किसे हम लोगों को अपने roep hero vice town में रखना चाहिए। वैसे गाइज मैं तो यही बोलूँगा कि roep hero और मोटेंट और सुपर हीरो टिप्सन ये लोग बहुत ही अच्छे लगते हैं roep hero vice town में, तो इन सबको साथ में ही रहना चाहिए। वैसे आप लोग कमेंट करके बताओ मेरे को किसको रखना है roep hero vice town में।
में।
गाइस यार आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताओ।